हमारी पार्टी को कुचलने में, खतम करने में, जानमंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी, अगर ये चुनाव पीच जीत गए, जितने विपक्ष के नेता हैं, ये सारे जेल के अंदर हो, योगी आदित नात की राजनीती खतम करेंगे, उनको भी निप्टा देंगे, यही ही ताना शाहि है दोस्ता, वन नेशन वन लीडर ये चाहते हैं, एक ही ताना शाह इस देश के अंदर बचाएगा, आज एक ताना शाह इस देश से जनतंतर खतम करना चाहता है, यह लोग इंडिया घठवंदन पोचते हैं, आपका प्रधानमंत्री को होगा, मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे हैं, मैं बीजेपी से पूछता हूँ, आपका प्रधानमंत्री कौन होगा। मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे, मोदी जी अमिच्छा को प्रधानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे, मैं पूछना चाहता हूँ मोदी जी से और अमिच्छा जी से ये मोदी की कारंटी पूरी कौन करेगा, क्या मिच्छा मोदी की कारंटी पूरी करेंग दोस्तों हमारी आम आद्मी पार्टी एक छोटी सी पार्टी है दो राज्यों के अंदर है अभी दस साल पुरानी पार्टी है हमारी पार्टी को कुचलने में खतम करने में प्रधानमंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज दिये एक साथ अर्विन केजरीवाग्ट मनीज सिसोदिया संजे सिंग सतिंदर जैन बड़ी बड़ी पार्टी ओं के अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाए पार्टी खतम हो जाए आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज दिये उन्होंने सोचा कि पार्टी खतम हो जाएगी लेकिन ये पार्टी नहीं है ये एक सोच है जितना ये खतम करना चाते हैं उतना ये बढ़ती जाती है ये क्रश करना चाते हैं प्रधान मंत्री जी आम आदमी पार्टी को जो लोग मोदी जी से मिलने जाते हैं वो कई लोग हमें भी जानते हैं वो बाहर आके हमें बताते हैं कि आपके बारे में सबसे पहले मोदी जी से जो भी मिलने जाता है सबसे पहले वो केजरी वाल की और आम आदमी पार्टी की 10 से 15 मिनिट बात करते हैं उनको कहते हैं कि आने वाले समय के अंदर आम आदमी पार्टी ही देश को भविश्य देने वाली है वो खुद भी मानते हैं इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आम आदमी पार्टी को बढ़ने से रोका जाए इनको कुचल दिया जाए यह ताना शाहिए अगर उनको लगता है कि आम आद्मी पार्टी आने वाले समय में बीजेपी को चैलनेंज देने वाली है आप अच्छे काम करो, आप देश को भविश्य दो, आज आपकी सरकार एक इंदर के अंदर आप देश के लिए काम करोगे आम आदमी पार्टी को कोई पूछेगा ही नहीं लेकिन आप कुछ काम नहीं करो और आम आदमी पार्टी को कुछल दो यह जनतंत्र नहीं है यह इस देश की जनता पसंदे नहीं करते है इन्होंने आम आदमी पार्टी को कुचलने में कोई कसर नी छोड़ी, छोटे से लोग हैं हम लोग, छोटी सी पार्टी है, 75 साल के अंदर इस कदर किसी पार्टी को और कि उसके नेताओं को प्रताडित नहीं किया गया, जिस तरह से प्रधान मंत्री मोधी जी ने आम आदमी पार्टी को प्रताडित करने की कोशिश किया, मेर को इन्होंने जेल भेज दिया, प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं, ब्रश्टाचार से लड़ रहा हूं, देश के सबसे बड़े चोड, उचक्के और डक्यतों को इन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया, जिन लोगो को दस दिन पहले मोदी जी कहते थे, सत्तर हजार करोड का इसने घोटाला कर दिया, थोड़े दिन के बाद उसी आदमी को अपनी पार्टी में शामिल करके किसी को बिप्ती सीम बना देते हैं, किसी को मंत्री बना देते हैं, और उनके सारे एडी और सीबिया के मामले खतम कर और कहते हैं, मैं भरष्टाचार से लड़ रहा हूँ, मैं मोदी जी को कहना चाता हूँ, भरष्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है, तो केजरी वाल से सीखो, प्रधान मंत्री जी भरष्टाचार के खिलाफ लड़ाई केजरी वाल ने लड़ी है, कि 2015 में जब डिली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंतरी कर एक और इए मैरे पास किसी ने वाटसअप कर दिया कि उस और इस में मेरा मंठी किसी दुकान वाले से पांच लाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था, विपक्ष को नहीं पता था, आप लोगों को याद होगा, मैंने अपने खुद मंत्री को CBI के हवाले कर दिया, जेल बेज दिया था, अपने मंत्री को, ये होती है भ्रष्टाचार के खिलाफ बढ़ाई था, पंजाब के अंदर मेरा एक मंत्री, मेरा एक मंत्री ब्रष्टाचार में मिर को पता चला कि वो पैसे मांग रहा है, वहां पे मान साब ने उसको किसी को भी विपक्ष को नहीं पता था, मीडिया को नहीं पता था, हमने अपने मंत्री को उपा के जेल में भेज दिया, तुम द रश्ताइचार के खिलाव नहीं लड़ रहे परदानमंत्री जी आप देश वासियों को बेवकूफ मत समझो देश बच्चे बच्चे के जुबान के उपर हो रहा है कि सारे चोर चको को अपनी पार्टी में शामिल करके और एडी और सीबया के सारे केस उनके रफाद रफा कर केजरी वाल को क्यों गिरफतार किया केजरी वाल को गिरफतार करके उन्होंने एक मैसेज दिया है सारे देश को कि अगर मैं केजरी वाल को गिरफतार कर सकता हूं तो किसी को भी गिरफतार कर सकता हूं किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुमको कि रफ्तार कर सकता है एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किया हुआ है प्रधान मंत्री जिने बहुत ही खतरना है देश्वासियों को यह समझने की अब जो मैं बोलने जा रहा हूं समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है वन नेशन वन लीडर देश के सारे नेताओं को खतम करना चाहते हैं मोदी जी और इसको दो स्तर के उपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेता हैं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेता हैं उनको सबको निपता देंगे उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे उनको सबको निपटाते जाएंगे विपक्ष के अंदर आज इनोंने मनीज सिसोधिया को जेल बेज दिया संजा सिंग को जेल बेज दिया सतंदर जैन को जेल बेज दिया केजरिवाल को जेल बेज दिया हिमन सुरेन को जेल बेज दिया मंता दीदी के कई मंत्रियों को जेल ब अगर ये चुनाफ जीत गई इनोंने बीजेपी का एक नेता नहीं छोड़ा अडवानी जी की राजनीती खतम कर दी इनोंने मुरली मनावर जोशी की राजनीती खतम कर दी सुमित्रम आजन की शिवराज सिंग चोहान जिसने मध्यपरदेश का चुनाफ जीत के दिया इन वसंद्रा राजी की राजनीती खतम कर दी इनोंने खट्टर साथ की राजनीती खतम कर दी डॉक्टर रमन सिंग की राजनीती खतम कर दी अब अगला किसका नंबर है योगी आदित्यनाफ अगर यह चुनाफ जीत गए मेर से लिखवालत दो महीने के अंदर उत्तर प्रदेश का मुख्य मंत्री बदन देंगे जोगी अधित नाथ की राजनीती खतम करेंगे उनको भी निप्टा देंगे यही ताना शाही है दोस्तों वन नेशन वन लीडर यह चाहते हैं एक ही तान देश के अंदर बचेगा हमारा देश बहुत महान है चार हजार पांच हजार साल पुराना हमारा देश है इसके पिछले हमारे देश के ओपर गबजा करने की कोशिश की इस देश की जंता ने उसका तखता उखाड़ के फेक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जंतंतर खतम करना चाहता है आज एक ताना शाह इस देश से लोकशाही खतम करना चाहता है मैं पूरे तन मन धन्से लड़ रहाँ संघर्ष कर रहाँ उस ताना शाठ के खिलाभ एक सो चालिस करोड लोगों का साथ चाहता हूँ मेरे अकेले के करने से नहीं होगा एक सो चालीस आज मैं आप लोगों से भीख मांगने के लिए आया हूँ 140 करोड़ लोगों से 140 करोड़ लोगों से भीग मांगने के रहा हूं मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे दो मेरे देश को मैं सुप्रिम कोर्ट का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं उन्होंने 21 दिन दिये हैं एक एक दिन में 24 गंटे हैं मैं एक दिन में 24 में से 36 गंटे काम करूंगा पूरे देश मर में गूमूंगा इस ताना शाही को रोकने के लिए दोस्तों जितनी मेरे अंदर ताकत है मैं मेरे सब कुछ कुर्बान है देश के लिए मेरे तन मन धन सब कुछ कुर्बान है मेरे देश के लिए मेरे खून का एक एक कत्रा मेरे देश के लिए मेरे शरीर का एक एक कत्रा मेरी जिन्दीगी का एक पल मेरे देश के लिए मेरे देश को गचाने के लिए मैं पूरे देश में जानगा दोस्ते अब एक बहुत महत्वपून बात करने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना यह लोग इंडिया गढ़वंदन से पूछते हैं आपका प्रदानमंत्री कौन होगा मैं बीजेपी से पूछता हूं आपका प्रदानमंत्री कौन होगा कि आप लोग सोच रहे होंगे केजरीशी वाल क्या बात कर रहा हैalition कasure ने नहीं is B JP के अंदर मोदी जी ने दो हजार चौदा में मोदी जी ने खुद ने रूल बनाया था कि B JP के अंदर जो भी 75 साल का उग़ां को रिटायर कर दिया जाएगा सबसे पहले अडवानी जी को रिटायर किया गया उसके प्यार मोदी मरो जोशी जी को को रिटायर किया गया फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया फिर यश्वन सिना को रिटायर किया गया अब मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं तो मैं बीजेपी से पूछना चाहता हूं आपका प्रधान मंत्री का दावेदार कौन है दोस्तों अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार वनी तो उसके भी आऊंगा मैं अगर इनकी सरकार वनी तो पहले अगले दो महीने में योगी जी को निपताएंगे ये और उसके बाद मोदी जी के सबसे खास अमिच्छा को ये प्रधानमंत्री बनाएंगे तो मैं लोगों को देश के लोगों को आगा करना चाहता हूं मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे मोदी जी अमिच्छा को प्रधानमंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे हैं मैं पूछना चाहता हूं मोदी जी से और अमिच्छा जी से ये मोदी की कारेंटी पूरी कौन करेगा क्या मिच्छा मोदी की कारेंटी पूरी करेंगे जब आप अगर जो जो वैसे तो मेरे को लगता मैं भी आँगा उसके ओपर मुझे नहीं लगता इनकी सरकार बन रही है लेकिन जो जो बीजेबी को वाट देने जाएं वो यह सोच के जाना कि आप मोदी जी के नाम पर वोट नहीं दे रहें आप अमिच्छा के नाम पर गोट? अब एक खुश खबरी है आप लोगों के लिए अब एक खुश खबरी है सब को बता देना जो मैंने बाते कहीं है बड़ी सोच समझे के कहीं है वहाँ बैठके यही सोच रहा था कचास दिन से दोस्तों पूरे देश के मेरे को बाहर निकले हुए बीस घंटे हो गए इन बीस घंटों के अंदर भी मैंने रात भर मैं जंता से बात कर रहा था लोगों से फोम कर रहा था रात को आंधी आई दी पिछले 20 घंटे में मैंने जो बात चीत करी है कई बड़े बड़े एकस्पर्ट से बात की चुनाव विशलेशकों से बात की सिफरोजिस्क से बात की जंता से बात की फोन पे लोगों से मेरा अपना आखरन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बन रही मोगी सरकार दोस्तों अगर मैं गलत हूँ तो मेर को बताना हर्याना में की सीट कम हो रही है राजस्तान में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है दिल्ली में कम में कम हो रही है यूपी में कम हो रही है बड़का रही है बड़ एक भी जगह इंकी सीटे नहीं बढ़ रही है मेरा अपना मानना और सटा बजार में भी मावबववच्व चल रहा है इनकी 220 से 230 के बीच में सीट आ रही हो उससे जागा सीट में आ कि मोधी सरकार नहीं बन रही है केंद्र में इंडिया गठवंदन की सरकार बन रही है आम आदमी पार्टी उस सरकार का हिस्सा होगी दिल्ली को पूर्ण रज्य दिलाएंगे तो एक और पोइंट है जब मैं जेल के अंदर था तो गुछ लोगों ने यह मद्धा उठाया केजरिवाल सी एंपद से इस्तीफा क्यों नहीं देता दोस्तों केजरिवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ मैं आप मंत्री मुख्य मंत्री प्रधान मंत्री ये सब बने नहीं आया इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था कमिशनर की नौकरी छोड़के दिल्ली की जुगियों के अंदर एक नी दो नी तीन नी दस साल तक मैंने दिल्ली की जुगियों के अंदर कांग किया है सुन्दर नगरी और नंगरे दिल्ली की जुगियों के इंकम टैक्स कमिशनर की नौकरी छोड़के जब मेरे को दिल्ली की जंता ने पहली बार C.M. बनाया असूलों के उपर 49 दिन के अंदर C.M. पद से इस्तीफा दे लिया था एक 84 की नौकरी कोई नी छोड़ता C.M. बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिए तयार होते हैं मैंने खुद से अपने आप C.M. की कुर्सी को लाद मार दी थी 49 दिन के अंदर मेरे लिए C.M. पद इंपोर्टन नहीं है आज मैंने C.M. पद से इस्तीफा क्यों नहीं दिया जेयल जाने के बाद दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में इतने राज्यों के चुना हुए इतने राज्यों के चुना हुए दिल्ली के अंदर सबसे एतिहासिक बहूँमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-562 पर्सेंड हों 30 72 सीट इतने भारी बहुमत से आज तक कोई राज्य की सरकार 75 साल में नहीं जीते इतने भारी बहुमत से जीतने के बावजूद जूटा केस अब उनको पता है वो हमें हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर उन्हें पता अगले 20 साल तक दिल्ली में आमादमी पार्टी को कोई नहीं अरा सकता तो उन्होंने एक शड्यंत्र रचा राजनेतिक शड्यंत्र रचा केजरीवाल को जूते केस में जेल भेज दो हैं तो केजिनी वाल को स्टीफा देना पड़ेगा केजिवाल की सरकार ही जाए उन्हाने यह शट्यंत्र रचा मैंने का मैं भी स्टीफा नहीं दूंगा तुम अगर तुम अगर जनतंत्र को जेल में कैद करोगे तो जनतंत्र जेल से चला के दिखाएंगे, दोस्ते. सरकार भी जेल से चला के दिखाएंगे, कता इस्तीफ़ा, तुम्हारे ट्रैप्ट में फसने लिए इडिये हैं. यह अगर हिमन्त सोरेन साब कर भी स्तीफ़ा नी देना चाहिए था, जेल से सरकार चलानी चीह है अगर हमने स्तीफा दे दिया यह तो बड़ा अच्छा ईंके लिए जिस राज्य के अंदर इस चुनाव और ईंगे उसके मुक्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार उसके अगर दिल्ली की जेल के अंदर रहके दिल्दी की जेल से इस्तीफानी दे रहा वो इस ताना शाही के खिलाफ संघर्ष कर रहा हूं इसको समझ देना हूं केजरिवाल को किसी पद का लालचनी है सीम तो सौ सीम की कुर्सी देश के नाम कुर्बान है मुझे पता चला मेरे जेल जाने से बहुत लोग भावो क्यों खासकर मेरी मां बेहने महिनाएं बहुत रोही कई उन्हें बहुत मन्नते मांगी मैं सब का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं जिन लोगों ने अपनी दुआएं, करोडों करोडों लोगों ने अपनी दुआएं भेजी हैं, पूरी दुनिया भर से करोडों लोगों ने दुआएं भेजी, उन्हें के आशिरवात का कमाल है, कि आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ, आप लोग सब लोग सुखी रहें देश खुब तरक्की करे फले भूले आप सब लोग खुब खुश रहें ऐसी मेरी प्रभो से इच्छा है भारत मतकी